2024 के लोकसभा चुनाव के बाद अब पूरी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की एक नजर इस बात पर लगी हुई है कि भारतीय जनता पार्टी का अगला अध्यक्ष कौन होगा, क्योंकि 2023 जनवरी में भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान में जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं JP Nadda, उनको पार्टी ने डेढ़ साल का एक्सटेंशन दिया था, उनके कार्यकाल का विस्तार किया था, ये कहते हुए कि 2024 के लोकसभा चुनाव है और पार्टी अभी अगर किसी नए अध्यक्ष को लेकर आएंगी तो उसमें एडजस्टमेंट करने में टाइम लग सकता है और इसीलिए उनको एक्सटेंशन दिया था। उनका एक्सटेंशन 30 जून को जो है समाप्त हो रहा है। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद अब सब ये जानना चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का अगला अध्यक्ष कौन होगा। जी हां, जो BJP सूत्रों से खबर आ रही है उसमें सबसे पहला नाम अगर देखें तो मनोहर लाल खट्टर का है, जो पूर्व में हरियाणा के मुख्यमंत्री थे और संघ के प्रचारक रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी में उन्होंने संगठन मंत्री के तौर पर जो है हरियाणा में आ, काम किया है और उसके बाद क्षेत्रीय संगठन मंत्री के तौर पर उन्होंने उत्तर भारत में भारतीय जनता पार्टी के लिए काम किया है। अब देखना यह है कि मनोहर लाल खट्टर क्या अगले भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष होंगे, क्योंकि मनोहर लाल खट्टर के संघ में बहुत अच्छे रिश्ते हैं और जो इस वक्त संघ और भारतीय जनता पार्टी के बीच में जो है समन्वय का काम देख रहे हैं अरुण कुमार, उनके साथ उनके बहुत अच्छे संबंध हैं। दोनों ने बहुत लंबे समय तक जो है संघ में काम किया है। मनोहर लाल खट्टर के लिए ये भी कहा जाता है कि वो प्रधानमंत्री के बहुत नजदीकी लोगों में जो है शुमार है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ उन्होंने हरियाणा में रहते हुए बहुत काम किया। हरियाणा में वो संगठन मंत्री थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष थे और दोनों की नजदीकियां, दोनों ने एक साथ मिलकर हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने में बहुत बड़ा रोल अदा किया था नब्बे के दशक में। और अब जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2014 में प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने मनोहर लाल खट्टर को विधानसभा चुनाव लड़वाया और चुनाव जीतने के बाद उनको मुख्यमंत्री बनाया। लगभग नौ साल जो है मनोहर लाल खट्टर हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे हैं। उनके पास एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासनिक अनुभव भी है, संगठन का भी अनुभव है, संघ के प्रचारक के तौर पर उन्होंने जो काम किया है उसका अनुभव भी उनके पास एक लंबा है। इसीलिए ये माना जा रहा है कि मनोहर लाल खट्टर भी इस रेस में सबसे आगे हैं। लेकिन उनके बाद जो है कई नाम जो हैं अभी भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के तौर पर हैं। अगर मनोहर लाल खट्टर के साथ अगर कोई एक नेगेटिव पॉइंट है तो वो उनकी उम्र है। उनकी उम्र जो है लगभग सड़सठ साल की है और भारतीय जनता पार्टी में अगर पिछले दो अध्यक्ष या तीन अध्यक्षों को देखें, चाहे वो JP Nadda हो, अमित शाह हो या गृह मंत्री रहे राजनाथ सिंह, वर्तमान में जो है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जो हैं वो अध्यक्ष रहे, उनसे पहले nitin gadkari अध्यक्ष रहे, तो उनकी उम्र जो है उस वक्त साठ साल से कम रही है। एक तरीके से भारतीय जनता पार्टी अगर युवा चेहरा ढूंढेगी तो उसमें कई नाम जो है वो सामने आ सकते हैं। भूपेंद्र यादव का नाम है, shivraj singh chouhan का नाम उसमें आ, आ सकता है। shivraj singh chouhan के पास लंबा जो है प्रशासनिक अनुभव है, वो 18 साल के करीब जो है वो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के महासचिव के तौर पर काम किया है और अभी वो vidisha से लोकसभा चुनाव जीतकर जो है संसद में पहुंचे हैं। अब देखना यह है कि इन नामों के अलावा क्या कोई और नाम जातीय समीकरणों को ध्यान में रखते हुए भारतीय जनता पार्टी या क्षेत्र वाइज समीकरणों को ध्यान में रखते हुए भारतीय जनता पार्टी किसी और चेहरे के ऊपर भी दाव लगा सकती है, ये सबसे बड़ा सवाल है। सवाल ये भी है कि संघ किसके नाम पर आगे आता है। भूपेंद्र यादव संघ के करीबी रहे हैं, वो अधिवक्ता परिषद के अंदर काम किया है उन्होंने लंबे समय तक। shivraj singh chouhan भी जो है वो संघ के साथ उनके बड़े अच्छे मधुर संबंध रहे हैं। उन्होंने बाल स्वयंसेवक हैं वो आरएसएस में उन्होंने जो स्वयंसेवक रहते हुए संघ को ज्वाइन किया था। ये तमाम कई ऐसे लोग हैं जिनका नाम जो है भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के पद की रेस में सबसे आगे माना जा रहा है। लेकिन क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन मस्तिष्क में चल रहा है नए पार्टी अध्यक्ष को लेकर, और क्या संघ चाहता है कि कौन भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष बने, इसको लेकर अभी जो है बातचीत का क्रम मुझे लगता है जब 9 तारीख को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी शपथ हो जाएगी प्रधानमंत्री पद के लिए, उसके बाद जो है नए अध्यक्ष को लेकर संघ और भारतीय जनता पार्टी के बीच में जो है चर्चाओं का दौर शुरू होगा और मंथन शुरू होगा। तब उस मंथन में से क्या निकल कर आता है ये देखने वाला होगा। लेकिन इतना जरूर है कि सामाजिक समीकरणों को ध्यान में रखते हुए, जातिगत समीकरणों को ध्यान में रखते हुए, क्षेत्रीय समीकरणों को ध्यान में रखते हुए ही भारतीय जनता पार्टी का अगला अध्यक्ष होगा। क्योंकि अगर हम देखें पिछले पूर्व में जो भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष रहे हैं nitin gadkari, वो महाराष्ट्र से आते हैं, नागपुर से रहे, वो संघ के बहुत करीबी थे। उनके बाद राजनाथ सिंह को जो है पार्टी की तीसरी बार कमान सौंपी गई थी, वो उत्तर प्रदेश से आते हैं और उनके पास एक अध्यक्ष के नाते उनके पास चार साल का अनुभव था, इसलिए nitin gadkari की जगह उनको बनाया गया। फिर अमित शाह जो वर्तमान में गृह मंत्री हैं, उनको पार्टी की कमान सौंपी गई। उन्होंने पार्टी का जो लंबा विस्तार किया और पार्टी को न सिर्फ लोकसभा चुनाव में चौदह में बड़ी जीत दिलाई उत्तर प्रदेश से, और उसके बाद जो है कई राज्यों में विधानसभाओं को जीतकर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाई और संगठन को बहुत मजबूत किया। उनके अध्यक्ष रहते हुए भारतीय जनता पार्टी जो है विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन गई। तो ये तमाम है। और उसके बाद JP Nadda, JP Nadda Bharatiya Janata party में जो है महासचिव रहे लंबे समय तक, और उससे पहले जो है जेपी नड्डा वो हरियाणा के अंदर, माफ कीजिए, हिमाचल में जो है वो मंत्री रहे हैं और विधायक रहे। भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के वो अध्यक्ष भी रहे हैं। तो अब देखना यह है कि इस तरीके के अनुभवों जो पिछले अध्यक्षों का रहा है, उसके बाद नए अध्यक्ष किसको बनाया जाएगा, ये एक सवाल है। लेकिन लगता है इसका जवाब बहुत जल्द जो है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मिल जाएगा, क्योंकि संघ और आ, भारतीय जनता पार्टी दोनों ही मिलकर नए अध्यक्ष को लेकर चर्चा करेगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ, के मन मस्तिष्क में जिसका नाम चल रहा होगा, संघ से उसको क्लियरेंस के बाद ही जो है नए अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी को मिल जाएगा।